नमस्कार दोस्तों, wealth sky के एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है सुधीर और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं निफ्टी एंड बैंक निफ्टी के बारे में। दोनों के चार्ट को अंडरस्टैंड करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे कल से जो नया वीक स्टार्ट हो रहा है कितना इंपॉर्टेंट रह सकता है, क्या यहाँ से एक बाउंस देखने को मिलेगा या फिर हमें फर्दर सेलिंग देखने को मिलेगी, इस चीज़ को हम समझने की कोशिश करेंगे। तो जल्दी से इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले ग्लोबल मार्केट देख लेते हैं। लास्ट ट्रेडिंग सेशन में अगर हम ग्लोबल मार्केट की सिचुएशन देखें तो डाउ में और नैस्डैक में दोनों में हमें थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली थी। कह सकते हैं कि वहाँ का जो इम्पोर्टेंट इवेंट था इलेक्शन का वो कंप्लीट हो चुका है, उसके बाद आपको यहाँ पे एक सेलिंग आती हुई दिख रही है। तो ये इंडिकेट करता है कि हमारा मार्केट को बाउंस करने में बहुत ज़्यादा दिक्कत आने वाली है, क्योंकि अभी तक क्या था कि ग्लोबल मार्केट पॉजिटिव चल रहे थे और हम फिर गिर रहे थे। बट अब क्या है, ग्लोबल मार्केट भी इवेंट के बाद धीरे-धीरे गिरना स्टार्ट होंगे, तो फिर हम हो सकता है थोड़े से और नीचे चले जाएं। कितना नीचे जा सकते हैं इसको हम चार्ट पे एनालाइज करेंगे। बट फिलहाल जो दिख रहा है कि नैस्डैक में ज़्यादा प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली थी, करीब ढाई परसेंट की, ऑलमोस्ट कह सकते हैं कि यहाँ पे ये जो पूरा मूवमेंट बना इलेक्शन का, ठीक है, उसके बाद ये करेक्शन आ रहा है। तो सिंपल ही चीज़ है, अगर इसको नीचे नहीं जाके ऊपर जाना था तो ये लेवल इसके लिए एक इम्पॉर्टेंट सपोर्ट का काम करना चाहिए था, तो यहाँ पे इसको रुकना चाहिए था, फिर ये ऊपर जा सकता था। बट अब इसने क्या किया है, इस लेवल को, ये पूरा जो लेवल था ये इस तरीके से आप मार्क करके चल सकते हो, इस लेवल को इसने ब्रेकडाउन दिया है। तो क्या हो रहा है कि यहाँ पे एक फॉल्स ब्रेकआउट में बहुत सारे लॉन्ग ट्रैप हुए हैं, जिसकी वजह से अब ये हो सकता है थोड़ा और तेज़ी से नीचे आ जाए। ठीक है, तो ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना है। ठीक है, अपने मार्केट में चलते हैं, अपने मार्केट में देखते हैं। तो कल इंपॉर्टेंट है, Monday new trading session start होगा, क्योंकि हॉलीडे के बाद ये नया ट्रेडिंग सेशन रहेगा। तो इसमें अगर हम देखें तो 21 नवंबर निफ्टी की एक्सपायरी है। जाहिर सी बात है वीकली एक्सपायरी ख़त्म हो चुकी है, सिर्फ कल बैंकेक्स और मिड कैप की होगी और परसों फिन निफ्टी की होगी। इसके बाद कोई वीकली एक्सपायरी नहीं होगी, सिर्फ निफ्टी और सेंसेक्स की रहेगी। तो इस पर्टिकुलर सीरीज़ में निफ्टी का ज़्यादा रेलेवेंट रहेगा, बैंक निफ्टी का उतना ज़्यादा नहीं रहेगा, क्योंकि बैंक निफ्टी के पास अभी मंथली सीरीज़ है। ठीक है, तो अगर हम निफ्टी में देखें तो निफ्टी में हमें जो चीज़ दिख रही है रेजिस्टेंस के तौर पे जो चौबीस हज़ार है, ये सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस फ़िलहाल बन चुका है, क्योंकि यहाँ पे पुट राइटर्स बिल्कुल भी नहीं है, आप देख सकते हो यहाँ पे। ठीक है, इसके नीचे चलते हैं, इवन तेईस हज़ार आठ सौ पे भी पुट राइटर्स बिल्कुल नहीं है, क्योंकि आप देखो ऑलमोस्ट 5.9 लाख का ओपन इंटरेस्ट यहाँ पे दिख रहा है। ठीक है, अब ओपन इंटरेस्ट कहाँ पे है पुट का, वो है तेईस छः सौ पे। ठीक है, तो तेईस छः सौ थोड़ा सा इंपॉर्टेंट लेवल हो सकता है कॉल और पुट दोनों के लिए, क्योंकि यहाँ पे लगभग लगभग दोनों अपने हिसाब से ओपन इंटरेस्ट बना के बैठे हैं। जिनको लग रहा है कि तेईस छः सौ के ऊपर एक्सपायरी होगी वो पुट बेच के बैठे हैं, जिनको लग रहा है तेईस छः सौ के नीचे होगी वो कॉल बेच के बैठे हैं। ठीक है, अब सिंपल ही चीज़ है, जब तक 23,700 नहीं निकलता तब तक तो आपको बाइंग के बारे में तो ज़्यादा सोचना नहीं है, ठीक है। बट इसके नीचे ऐसा नहीं है बाइंग नहीं आएगी, डेफिनेटली आएगी, बट अगर आप स्ट्रॉन्ग बाइंग के बारे में सोच रहे हो या आपको लगता है ऊपर की तरफ मार्केट मूव कर सकता है, तो जब तक 23,700 के ऊपर कोई पॉजिटिव प्राइस एक्शन आपको ना दिखे तब तक आप थोड़ा सा बाय मत करिएगा, ठीक है, क्योंकि मार्केट वीक है, ऊपर से कंटिन्यूसली कभी भी सेलिंग आ जाएगी और आप ट्रैप हो जाओगे, ये चीज़ ध्यान में रखिएगा, ठीक है। अगर हम यहाँ पे चार्ट पे चलते हैं तो निफ्टी का सबसे पहले चार्ट देखते हैं, तो निफ्टी की जो क्लोजिंग है वो एग्जैक्टली अगर आप देखोगे तो 200 डे मूविंग एवरेज के पास की क्लोजिंग है और नॉर्मली मार्केट क्या है, ऊपर से यूँ वन वे गिरा है, ठीक है। अब यहाँ से इसको एक पुल बैक चाहिए, पुल बैक कहाँ तक का आ सकता है? देखो अगर चार्ट के हिसाब से देखा जाए तो पुल बैक अराउंड 23,800 तक का आ सकता है, बट उसके लिए इम्पोर्टेंट रहेगा कि ग्लोबल मार्केट थोड़े से स्टेबल हो, ठीक है ना। और ये जो पुल बैक होगा वो हो सकता है इंस्टेंट आए, मतलब मार्केट खुले, खुलने के साथ मूवमेंट करे इस तरीके से और फिर ये पूरे दिन धीरे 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 दोबारा से डाइल्यूट हो जाए। तो सिंपल सी चीज़ है, आपके लिए जो इम्पोर्टेंट लेवल है वो है 23,800 फॉर द सेलिंग साइड, ठीक है। इसको हम मार्क कर लेते हैं 23,850 से लेके 800। ये जो जोन है ये हमारा प्योर सेलिंग जोन है। इसको अगर आप थोड़ा सा और ऊपर लेके जा सकते हो तो अराउंड 23,900 भी लेके चल सकते हो। मतलब 23,900 आपको स्क्रीन पे दिखाई दे, इसके ऊपर निफ्टी दिखाई दे तो डेफिनेटली आपको यहाँ पे सेल करके काम करना है, ठीक है। यहाँ पे कोई बाइंग नहीं बनेगी। अब बाइंग के लिए देखो यहाँ पे क्या है, लेटेस्ट ओपन मार्केट मान लो गैप डाउन खुलता है तो क्या है यहाँ से वन वे बाइंग आ सकती है। और क्यों? क्योंकि इसके पास जगह हो गई है। मान लीजिए यहाँ पे एक गैप डाउन हो जाता है ओपन, मान लो अराउंड इस लेवल पे हो जाता है, 23,400 के लेवल पे गैप डाउन हो जाता है, तो क्या है यहाँ से इसके पास एक जगह है, क्योंकि रेजिस्टेंस दूर है, रेजिस्टेंस दूर है तो यहाँ से नीचे से बाइंग भी आ सकती है, तो उसके लिए आपको पहले से ही प्रिपेयर रहना चाहिए, ठीक है ना। शॉर्ट आपको तभी करना है जब ये 23,800 के ऊपर निकले, ठीक है। 23,800 के ऊपर ही आपको शॉर्ट के साइड पे सोचना है, समझ रहे हैं। और बाइंग आपकी जो इम्पोर्टेंट रहेगी वो यहाँ कहीं से भी आ सकती है, क्योंकि इसके पास क्या है, जगह है। समझने की कोशिश करिएगा। देखो ये जो पर्टिकुलर पॉइंट है ये है स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस डे चार्ट पे, ठीक है। तो इसके आसपास आएगा तो आपको सेलिंग देखने को मिलेगी, ठीक है। बट ये जो चैनल है, ये चैनल की जो रेंज है वो बड़ी है, ठीक है ना। तेईस पाँच सौ से लेके तेईस नौ सौ, चार सौ पॉइंट की जगह है, ठीक है। तो इसके पास क्या है, जगह है, तो इस जगह को ये यूटिलाइज करने के लिए एक बाइंग साइड पे जा सकता है, मतलब बाइंग बोल सकते हो आप, या पुल बैक दिखा सकता है। तो पुल बैक जो आएगा वो पुल बैक आपका कहाँ तक आ सकता है? जो मैक्सिमम पुल बैक रेंज है वो आपकी तेईस हज़ार आठ सौ पचास से लेके तेईस नौ सौ है। अगर आप पुल बैक को प्ले नहीं करना चाहते हो, आप सिर्फ सेलिंग साइड पे काम करना चाहते हो, तो जब भी निफ्टी तेईस हज़ार आठ सौ पचास या नौ सौ के जोन में मिले वहाँ पे जाके आप सेल करके काम कर सकते हो, ठीक है। अब मान लो बहुत बड़ा गैप डाउन खुल जाता है, मान लो सौ पॉइंट डेढ़ सौ पॉइंट गैप डाउन खुल जाता है, तो वहाँ पे मैं आपको सेल करने का सजेशन नहीं दूँगा। क्यों? क्योंकि जैसे कि मैंने बताया, अगर ये गैप डाउन खुलेगा तो ये जो रेंज है, ये जो रेंज हम मार्क कर रहे हैं, ये रेंज और बड़ी हो जाएगी, और बड़ी हो जाएगी तो इसका मतलब क्या है, जो पुल बैक वाले बायर्स हैं या फिर जो शॉर्ट सेलर हैं उनको अपना प्रॉफिट बुक करने का मौका मिल जाएगा और फिर जो शॉर्ट थोड़ी बहुत शॉर्ट कवरिंग से या प्रॉफिट बुकिंग से यहाँ पे मार्केट निफ्टी खासकर तेईस हज़ार सात सौ पचास, तेईस हज़ार आठ सौ तक भी जा सकता है। तो इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि अगर आपको शॉर्ट करना है तो ये वाला एरिया पर्टिकुलर शॉर्टिंग के लिए अच्छा है। यहाँ पे शॉर्ट करना या फिर गैप डाउन पे शॉर्ट करना थोड़ा सा टफ रहेगा और वहाँ पे आप ट्रैप हो सकते हो। ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। तो नीचे अगर गैप डाउन खुलता है, आपको कोई भी पॉजिटिव प्राइस एक्शन बने, आप एक बार बाय करके काम कर सकते हो, लेकिन स्टॉप लॉस लगा के ज़रूर काम करिएगा, बिना स्टॉप लॉस के काम मत करिएगा। सिंपल सी चीज़ है, बाइंग के केस में मान लीजिए आपका वन मिनट का हाई और लो का सेटअप बना, निफ्टी खुला, खुलने के साथ ट्रेड किया, लो तोड़ा, आपको एक पाँच मिनट की ग्रीन कैंडल मिली, इस ग्रीन कैंडल का स्टॉप लॉस डालो और डे I का टारगेट या फिर आप फॉलो अप बाइंग का टारगेट लेके चल सकते हो। या तो आपका छोटा सा स्टॉप लॉस ट्रिगर होगा या फिर आपको ये पूरा मोमेंट मिल जाएगा। इस तरीके से आप नीचे के लेवल पे काम कर सकते हो, ठीक है। वहीं अगर हम बैंक निफ्टी की बात करें तो बैंक निफ्टी को देखो, बैंक निफ्टी अपने 200 डे मूविंग एवरेज को होल्ड करने की कोशिश कर रहा है। तो इसमें भी सेम लॉजिक है, क्योंकि इसका स्विंग लो ये है तो इसके आसपास आपको एक बार बाइंग आती हुई दिखाई दे सकती है, जो कि forty nine six eight eighty six hundred ये लेवल आप मान के चल सकते हो। तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे देखो सिंपल ही चीज़ है, ये 15 मिनट का टाइम फ्रेम है, ठीक है। आप चाहो तो इसको इस तरीके से आप यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन मार्क कर लो, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे ये सपोर्ट ले रहा है और इस तरीके से आप एक ट्रेंड लाइन इधर मार्क कर लो, ठीक है। अब जाहिर सी बात है चैनल छोटा हो रहा है, इसका मतलब क्या है, या तो ये नीचे की तरफ ब्रेकडाउन देगा या फिर ये पुल बैक दिखाएगा। अब पुल बैक के लिए जो इसके पास रेजिस्टेंस पॉइंट है वो है आपका 51,000, क्योंकि लास्ट टाइम क्या था, ये इसी लेवल पे सपोर्ट ले रहा था, सपोर्ट ले रहा था तो सपोर्ट को ब्रेक करके नीचे आया, तो जाहिर सी बात है जब ऊपर जाएगा तो क्या करेगा, ये रेजिस्टेंस फेस करेगा, रेजिस्टेंस फेस करके दोबारा से नीचे आने की कोशिश करेगा, ठीक है। इतना आपको समझ में आ गया। तो ये 51,000 आपके लिए क्या है, एक रेजिस्टेंस पॉइंट है, ठीक है। अब यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, देखो गैप डाउन खुलेगा तो मैं आपको सेल करने की सजेशन बिल्कुल नहीं दे रहा, क्योंकि नीचे ऑलरेडी मार्केट काफ़ी हद तक गिर चुका है और गैप डाउन के बाद जो शॉर्ट सेलर हैं उनको एक प्रॉफिट बुक करने की अपॉर्चुनिटी मिल जाएगी और प्लस जो नीचे बायर्स बाय करना चाहते हैं उनको भी एक अपॉर्चुनिटी मिलेगी क्योंकि मार्केट की रेंज बढ़ गई है, ठीक है ना। अगर मान लो ये फोर्टी नाइन फाइव हंड्रेड के आसपास गैप डाउन खुलता है तो इसके पास जगह है पंद्रह सौ पॉइंट की, तो ये ऊपर की तरफ मूव कर सकता है। ये ध्यान में रखिएगा क्योंकि पुल बैक पेंडिंग है और पुल बैक आ सकता है मार्केट में, ये चीज़ क्लियरली समझ लीजिए, ठीक है। तो सिंपल ही चीज़ है, आपको अगर शॉर्ट करना है तो you have to wait your level around fifty one thousand, ठीक है। और अगर आपको बाय करना है तो गैप डाउन खुले तो एक बार आप बाय करने की कोशिश कर सकते हो, बट एक ही बार करना, स्टॉप लॉस ट्रिगर हो जाए फिर मत करना, बार बार मत ट्रेड करना, सिंपल ही चीज़ ये है। और गैप डाउन के बाद अगर आपको शॉर्ट करना है तो आपको प्राइस एक्शन बनने का वेट करना पड़ेगा। मतलब मान लो गैप डाउन खुला, खुलने के साथ ये सस्टेन किया और फिर दोबारा से नेगेटिव प्राइस एक्शन बना के नीचे जाने लग गया, इस सिचुएशन में आप शॉर्ट कर पाओगे। मतलब श-, नीचे के लेवल पे अगर आपको शॉर्ट करना है forty nine five hundred, forty nine six hundred, तो आपको वेट करना पड़ेगा आधा से एक घंटा, और उसके बाद जो प्राइस एक्शन फॉर्म्ड होगा अगर वो नेगेटिव होता है तब जाके आप सेल कर सकते हो, ठीक है। तो ये आपका निफ्टी हो गया और ये आपका बैंक निफ्टी हो गया। इस तरीके से आप प्लान कर सकते हो कल का ट्रेडिंग सेशन। आई होप आपको ये वीडियो समझ में आ गया होगा। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।